Hello everyone, I hope you all are fine. आज का हमारा टॉपिक है matter. आज हम matter के बारे में बात करने वाले हैं। सो बेसिकली हम जब ये टॉपिक पढ़ते हैं तो हम ये छोटी क्लासेस से टॉपिक पढ़ना शुरू कर देते हैं, जैसे ग्रेड 5, ग्रेड 6। जब हम बड़े होते जाते हैं तो अब हम matter के बारे में और कुछ नई चीज़ें भी जानेंगे। तो कुछ नई चीज़ें जानने से पहले हमें कुछ matter के बेसिक्स क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो हमने पहले क्लासेस में भी पढ़ा है, लेकिन वो हमारे बेसिक्स आज के नए टॉपिक से भी कनेक्ट होंगे। इस वजह से हमें matter के बारे में बेसिक क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो हम एग्जाम्पल से शुरू करते हैं, matter क्या होता है, कैसे एग्जाम्पल्स होते हैं। तो आप सब अपनी आसपास बहुत सारी चीज़ें देख पा रहे होंगे, जैसे आपके आसपास टेबल होगा, बुक होगी, या फिर हम हवा, गैस ऑफ कोर्स ले ब्रीथ कर पा रहे हैं। सो ये सारे जो चीज़ें हैं ये सारे हमारे matter हैं। आपके आसपास वाटर भी होगा, जूस भी होगा। बट अगर हम, मैं आपको बोलूं कि अगर हम हैप्पीनेस को कंपेयर करें, सैडनेस को कंपेयर करें या एंगर को कंपेयर करें, तो ये सारे भी कुछ चीज़ें हैं जो हमारी लाइफ से जुड़ी हुई हैं और ये सारी भी कुछ चीज़ें हैं। लेकिन ये टेबल, बुक, गैस, वाटर या जो हमारा ये इमोशंस हैं, हैप्पी, सैडनेस, एंगरनेस, तो ये हमारे जो इमोशंस हैं ये क्यों डिफरेंट हैं, ये matter क्यों नहीं है? तो यस, इतना तो आप सबको समझ में आ गया होगा कि ये matter नहीं है, ये हमारे इमोशंस हैं। लेकिन हमारे आसपास जो चीज़ें रखी गई हैं जैसे table, book, stool, human beings, animals, plants, ये सारे हमारे matter हैं। ठीक है, सो अभी हम समझते हैं कि matter ये सारी चीजें क्यों हैं और इमोशंस क्यों नहीं हैं। सो matter एक ऐसी चीज है जिसके पास अपना खुद का मास होता है। सो आप ये सब लिख सकते हो, जिसके पास अपना खुद का मास होता है और वो स्पेस को ऑक्यूपाई करे। तो ये दोनों पॉइंट्स जब किसी भी ऑब्जेक्ट में पाए जाएंगे तो ये दोनों की तरफ से हम समझ सकते हैं कि ये हम matter के बारे में बात कर रहे हैं। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के पास अगर मास है और वो स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रहा है, उसको हम matter बोलेंगे। अब matter की आप करेक्ट डेफिनेशन जो आपकी पेपर में भी आ सकती है वो भी आप लिख सकते हैं। Anything that occupies space and has mass is called matter. तो आपको ये तो समझ में आ गया होगा जब हम इमोशंस के बारे में बात कर रहे हैं, हैप्पी, सैड, एंगर, तो ये हमारे ऐसे इमोशंस हैं, ये सारी ऐसी चीजें हैं जहां कोई स्पेस नहीं ऑक्यूपाई करे, ना ही इनका कोई अपना मास है। अगर हम table, book, गैस, water, juice, trees, plants, human beings, animals, अगर हम इन चीज़ों से कंपेयर करें तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें के पास, दोनों सारी चीजों के पास मास भी है और ये स्पेस भी ऑक्यूपाई कर रही हैं। तो इस वजह से हमें समझ में आ गया कि कौन सी चीजें matter हैं। ठीक है, सो I hope सबको इतना समझ में आ गया होगा और I hope सबने नोट डाउन भी कर लिया होगा। अब हम दो चीजों के बारे में बात करते हैं। एक मैंने आपको टेबल, बुक, वाटर इन सब का एग्जाम्पल दिया और एक, एक मैंने एग्जाम्पल आपको दिया प्लांट्स, एनिमल्स का। तो हमारे पास दो तरीके के matter आती हैं। फर्स्ट matter आता है लिविंग matter, मतलब लिविंग ऐसी कोई भी चीज होती है जो मूव कर पाती है, ग्रो कर पाती है, रिप्रोड्यूस कर पाती है, एक्सक्रीट कर पाती है, तो वो सारे हमारे हो गए लिविंग matter. ठीक है, जैसे प्लांट्स, एनिमल्स, ह्यूमंस, तो ये सारे हमारे हो गए लिविंग matter. अब हम दूसरे तरीके के matter के बारे में बात करेंगे। दूसरे तरीके का matter हमारा हो गया नॉन लिविंग matter. वो सारी चीजें जो मूव नहीं कर पाती हैं, रिप्रोड्यूस नहीं कर पाती हैं और मूव, अ, ग्रो नहीं कर पाती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल टेबल, वो अपनी जगह पर ही है, अपनी ही शेप पर है, अपनी साइज पर है। वाटर जितना लिया है हमने ग्लास में उतना ही है, हवा, ठीक है, तो ये सारे ग्रो नहीं कर रहे, मूव नहीं कर रहे, बेसिकली रिप्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो ये अभी तक हमने समझा है matter के और उसके बेसिकली लिविंग और नॉन लिविंग के बारे में। अब हम आगे चलते हैं और, और भी पोस्टुलेट्स को अंडरस्टैंड करते हैं जो हमारे साइंटिस्ट डाल्टन ने, John Dalton ने डिस्कवर किया है और हम तक पहुंचाया है। John Dalton ने काफी चीजें को डिस्कवर किया है। सबसे पहले उन्होंने matter के बारे में डिस्कवर किया और हमें समझाया कि जो सारे matter होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं, जिन चीजों से वो बने हुए होते हैं। तो matter के अंदर ऐसी चीजें होती हैं जो बहुत ही ज्यादा छोटी होती हैं, वो टाइनी पार्टिकल्स होते हैं। All matter is made up of tiny particles जिनको हम कहते हैं एटम्स। ठीक है, सो हर matter के अंदर वो matter है, अगर वो matter है कोई भी ऑब्जेक्ट तो मतलब उसके अंदर वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स मौजूद हैं और वो पार्टिकल्स को हम साइंस में बोलते हैं एटम्स। वो बहुत ज्यादा छोटे पार्टिकल्स होते हैं। तो ये हमारा हो गया नंबर वन पोस्टुलेट जो हमें John Dalton ने एक्सप्लेन किया था। अब हम चलते हैं आगे कि और क्या एक्सप्लेन किया है। तो John Dalton ने और एक्सप्लेन किया कि ये सारे जो एलिमेंट्स हैं, जैसे हमारा वुड हो गया, हमारा आयरन हो गया, हमारा कोई भी टेबल है, किसी भी चीज से वो बनी है, तो वो सारी जो चीजें हैं वो आइडेंटिकल है। कैसे? अपने अपने मास में, अपनी अपनी साइज में, और जैसे हमारा कोई भी टेबल है या पानी है या कोई भी बुक है, उन सब की अपनी अपनी प्रॉपर्टीज भी हैं। तो ये सारे मैटर अपने आप एलिमेंट में, एक ना एक एलिमेंट में मौजूद होते हैं, जिनके सिमिलर आइडेंटिकल मास होता है, अपना साइज होता है और अपनी अपनी ही प्रॉपर्टीज होती हैं। लेकिन हाँ, ये दूसरे एलिमेंट्स के साथ डिफर करते हैं। अगर हम किसी भी मैटर में कोई दूसरे एलिमेंट्स को लेकर आते हैं तो दूसरे एलिमेंट्स आ गए तो मतलब उनकी अपनी तरीके की प्रॉपर्टी जाएगी। जहां पे सेम एलिमेंट्स होंगे वहीं पर सेम मास साइज प्रॉपर्टीज रहेंगी, लेकिन कहीं भी ऑब्जेक्ट में अलग भी एलिमेंट्स, दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स से मिलकर बना है, तो हर एलिमेंट की अपनी अपनी इंडिविजुअलिटी भी आएगी और अपनी अपनी डिफरेंट प्रॉपर्टीज भी आएगी। तो ये हमारे John Dalton का सेकेंड पोस्टुलेट हो गया। I hope यहाँ तक सबको क्लियर है। अब हम चलते हैं थर्ड पोस्टुलेट, जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो एटम्स होते हैं ना, ये ना ही क्रिएट कर सकते हैं हम, मतलब ना ही हम बना सकते हैं और ना ही हम इसको तोड़ सकते हैं, ना ही हम इसको खत्म कर सकते हैं। तो ये छोटे पार्टिकल्स कहीं भी कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मैटर है तो उसके अंदर ये पार्टिकल्स हैं जिनको हमने atom का नाम दिया, और ये atom ना ही कभी उस ऑब्जेक्ट में से खत्म होंगे और ना ही कभी हम इनको बना पाएंगे। मतलब हर एलिमेंट को या फिर हर ऑब्जेक्ट को लिमिटेड एटम्स या लिमिटेड पार्टिकल्स दिए गए हैं। तो ये हमारा थर्ड पोस्टुलेट हो गया है। सो आप सब ये लिख सकते हैं, atoms can neither be created nor destroyed, ना ही हम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। लेकिन हाँ, हम इन एटम्स को और छोटे तरीके से डिवाइड जरूर कर सकते हैं। जैसे हम atom के अंदर हमें, हम बड़ी क्लासेस में और आगे क्लासेस में जाके पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में। सो हम यस, atom के अंदर भी बहुत सारी चीजें हैं, होती हैं, तो हम वो नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। अभी हम सिर्फ एक मैटर के एक पार्टिकल के बारे में ही बात कर रहे थे। और ये एटम्स, नेक्स्ट हम, अ, पोस्टुलेट पढ़ते हैं, ये एटम्स जब दूसरे अलग-अलग एलिमेंट्स के साथ कंबाइन करेंगे, जैसे एक एलिमेंट हमने लिया आयरन, दूसरा एलिमेंट हमने लिया सोडियम या मैग्नीशियम या क्लोरीन, कोई भी हमने अलग एलिमेंट लिया, अगर वो किसी एलिमेंट के साथ कंबाइन किया जाएगा फिक्स्ड होल नंबर में या पूरे प्रॉपर रेशो में, तो हम इनको मिलाकर एक अपना हम कंपाउंड भी बना सकते हैं। सो आप ये सब लिख सकते हैं, atoms of different elements can combine with each other in fixed ratio to form compounds. तो हम ये यहाँ से कंपाउंड भी बना सकते हैं। आई होप सबको ये सारे पोस्टुलेट्स समझ में आ गए होंगे। एक बार हम दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। हमें John Dalton ने सबसे पहले समझाया कि सारे मैटर, कोई भी मैटर है उसके अंदर बने हैं वो छोटे-छोटे पार्टिकल्स के साथ, और उन पार्टिकल्स को हम बोलते हैं एटम्स। ठीक है, यस, ये एटम्स के अंदर और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, वो हम बाकी की बा-, अ, बाद में क्लासेस में समझेंगे। अभी हम सिर्फ और सिर्फ मैटर पे फोकस करते हैं। ठीक है, फिर हमने समझा है कि ये सारे जो मैटर हैं, ये अगर एक स्पेसिफिक हम एलिमेंट की बात कर रहे हैं, हम आयरन की, हम वुड की, हम कार्बन की, किसी के बारे में भी बात कर रहे हैं, तो उसका अपना प्रॉपर मास है, साइज है और प्रॉपर्टीज है। और इसी से ही कनेक्टेड हमारा फोर्थ पोस्टुलेट भी है। लेकिन अगर यही किसी डिफरेंट एलिमेंट के साथ हम कंबाइन कराते हैं एक पर्टिकुलर रेशियो में, तो उससे हम एक अपना कंपाउंड बना सकते हैं। और ये एटम्स ना ही हम क्रिएट कर सकते हैं, ना ही हम ये डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। तो ये हमने कुछ पोस्टुलेट्स पढ़े हैं John Dalton के। अब हम आगे चलते हैं, कुछ लिमिटेशंस भी हम पढ़ लेते हैं, मतलब कुछ, अ, जो प्रॉब्लम्स आ रही थी इन सबको, अ, आगे बढ़ाने में कुछ प्रॉब्लम्स भी आ रही थी, तो हम वो भी बात कर लेते हैं, क्योंकि हम अगर कंपाउंड की भी बात अगर हमने करी है तो। तो लिमिटेशंस ये आ रही थी इन थ्योरीज में कि ये आइसोबार्स को नहीं जज कर पा रहे थे, हम नहीं बता पा रहे थे, और ना ही ये एलोट्रॉप्स के बारे में बता पा रहे थे, ना ही आइसोटॉप्स के बारे में बता पा रहे थे। तो ये सारी चीजें हैं जो थोड़ी लिमिटेशंस भी आ रही थी, लेकिन अब हमें मैटर के बारे में और समझना है, हम डीप में बाद में समझेंगे, हम अभी मैटर के बारे में और आगे समझने की कोशिश करते हैं। तो हमें मैटर से इतना तो पता चल गया कि ये एटम्स इसके अंदर मौजूद होते हैं। ठीक है, सो अगर ये atom है तो अब हम एक atom की भी डेफिनेशन समझ लेते हैं। सो atom ये सबसे स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा पॉसिबल मैटर है। सो matter, यस, तो मैटर के अंदर सबसे छोटे छोटे पार्टिकल्स होने वाले पार्टिकल्स को हम बोलते हैं atom, और ये एटम्स अपनी प्रॉपर्टीज को एग्जिबिट करते हैं, शो करते हैं। तो आप लिख सकते हो smallest possible unit of matter, unit of matter जो अपनी सारी प्रॉपर्टीज दिखा पाए, that exhibits all the properties of matter. ठीक है, तो अभी हमने बात करी थी कि अगर हम ये किसी और के साथ कंबाइन कराएं, किसी और डिफरेंट एलिमेंट के साथ कंबाइन करवाएं, तो अगर हम डिफरेंट की जगह सेम ही एलिमेंट के साथ अगर हम कंबाइन करा दें तो क्या हम बनाएंगे, हम वो भी समझ लेते हैं कि अगर जैसे हमने कार्बन लिया, ठीक है, और हमने उसी कार्बन को एक और कार्बन के साथ ज्वाइन करवा दिया, या फिर हमने ऑक्सीजन लिया एक atom और एक और ऑक्सीजन के साथ हमने उसको कंबाइन करा दिया, तो वहां से हमारा बन जाएगा molecule. तो अब हम molecule के बारे में भी समझते हैं। तो आप इन सब की भी डेफिनेशन लिख सकते हो। ये भी एक स्मॉलेस्ट यूनिट ही है matter की ही हमारी, जो सेम ही प्रॉपर्टीज को शो करेगा, क्योंकि जैसे ऑक्सीजन का एक atom जिस प्रॉपर्टी को शो करेगा वही दूसरा ऑक्सीजन का atom भी उसी प्रॉपर्टी को शो करेगा। बस हमने दो एटम्स को कंबाइन कर दिया तो वहां से हमारा molecule बन गया। So it is the smallest unit of matter which exhibits again all the properties of that, that kind of matter. उस पर्टिकुलर matter की प्रॉपर्टीज को दिखा रहा है और इसके पास अपनी कैपेबिलिटी है एग्जिस्ट करने की। मतलब अगर हम एक ऑक्सीजन atom के बारे में बात करें तो ये ऑक्सीजन अपने आप एग्जिस्ट नहीं कर सकता, बट अगर हम एक और ऑक्सीजन atom को कंबाइन कर देंगे तो हमारे पास ये बन जाएगा molecule और ये एग्जिस्ट कर सकता है हमारे नेचर में। मतलब molecule के पास ऐसी अपनी कैपेबिलिटी है। It has the capability for, for of its independent existence. अपनी एग्जिस्टेंस के लिए वो आराम से जी सकता है, वरना एक ऑक्सीजन atom जी नहीं सकता है। बेसिकली हमें केमिस्ट्री में यही समझना होगा कि कौन सा पर्टिकुलर एलिमेंट कैसे एग्जिस्ट कर सकता है। वो नहीं कर सकता है तो मतलब वो अनस्टेबल है, उसको स्टेबल कराने के लिए हमें उसको किसी और एलिमेंट या उसी एलिमेंट के साथ उसको कंबाइन कराना होगा। ठीक है, तो ये हमने बहुत डेप्थ नॉलेज में पढ़ लिया अबाउट matter कि matter किस चीज से मिलकर बना है। अब हम matter को बाहर की तरफ से समझते हैं। ठीक है, सो अब हमें उनको बाहर की तरफ से समझना है तो हमें उनकी प्रॉपर्टीज को समझना होगा, हमें उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को समझना होगा। सो इसी के साथ हम अपनी नेक्स्ट हेडिंग देते हैं और आप सभी लिख सकते हो characteristics of particles of matter. तो अब हम अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे और समझेंगे। फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक तो हम ऑलरेडी ही समझ चुके हैं कि जो भी matter है वो छोटे-छोटे स्मॉल पार्टिकल से मिलकर बने हैं, जिनको हम एटम्स बोलते हैं, वो तो हम समझ ही चुके हैं। और ये एटम्स जो है जब कंबाइन होते हैं तो ये इंडिपेंडेंटली भी एग्जिस्ट करते हैं। It is made up of small particles. Okay, so ये हमारा हो गया फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक। अब हम सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स की तरफ समझते हैं। तो सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक हमारा हो जाएगा, आप सब लिख सकते हो कि इन सारे मैटर के बीच में ना कुछ ना कुछ स्पेस जरूर प्रेजेंट है। अब हम वो समझते हैं। जैसे मैंने अगर लिया कोई भी बुक, ठीक है, एक बुक है, वो एक मैटर है, वो हम समझ चुके हैं क्योंकि यस वो एक स्पेस ऑक्यूपाई करे और उसका कुछ मास भी है। तो हमें पता है कि जो वो मैटर है तो उसके पास पार्टिकल्स होंगे। तो उन पार्टिकल्स के बीच में अगर हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ गैप होता है, कभी कभार गैप बहुत ज्यादा होता है, कभी कभार गैप बहुत कम होता है, लेकिन इसका तो हमें श्योरिटी मिल गया कि गैप जरूर होता है, स्पेस जरूर होता है। तो यहां से हम अपने सेकंड कैरेक्टरिस्टिक की तरफ चलते हैं कि particles of matter they have spaces between them. So they have spaces in between them. अब वो कितनी ज्यादा कितनी कम वो भी हम आगे आने वाली क्लास में जरूर समझेंगे। अभी हम सिर्फ कैरेक्टरिस्टिक्स और उनके कुछ एग्जाम्पल्स की तरफ से समझ रहे हैं, ठीक है। अभी हम और भी एग्जाम्पल्स से भी समझेंगे। सो, अभी हम आगे चलते हैं थर्ड कैरेक्टरिस्टिक की तरफ। ये सारे जो पार्टिकल्स हैं एक मैटर के अंदर, ये एक तरह के से रुके हुए नहीं हैं, ठीक है, ये मूव कर रहे हैं। अब जितनी कम स्पेस होगी तो वो अपने जितना स्पेस उन पर्टिकुलर मैटर, अ, पार्टिकल को मिलेगा वो उसी स्पेस में ही घूमता रहेगा, लेकिन जितनी ज्यादा स्पेस होगी उतना ज्यादा वो डिस्टेंस कैरी कर सकता है, कवर कर सकता है। तो इससे हमें पता चला कि सारे पार्टिकल्स ऑफ मैटर ये कॉन्टिन्यूअसली घूम रहे हैं, मूव कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूअसली मूविंग। तो यहां से हमारा third characteristic of particles of matter बनकर आ गया है, यानी कि सारे पार्टिकल्स अपनी स्पेस में जितना भी स्पेस इनको प्रोवाइड किया जा रहा है एक पर्टिकुलर मैटर में, उसी जगह पर ये मूव कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह तक। अब हम चलते हैं आखिरी कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मैटर की तरफ। लास्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मैटर हमें बताता है कि अब ये जो पार्टिकल्स हैं एक जगह तो घूम रहे हैं, लेकिन ये अगर घूम नहीं पा रहे हैं वो इसलिए नहीं घूम पा रहे क्योंकि ये अट्रैक्ट भी कर रहे हैं एक दूसरे को। यस, ये जो पार्टिकल्स ऑफ मैटर है ना, ये एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट भी कर पा रहे हैं। मतलब अगर जितना ज्यादा स्पेस होगा उतनी अट्रैक्शन दूर हो जाएगी। जैसे एक पार्टिकल हमारा यहाँ है, एक दूसरा पार्टिकल यहाँ है, तो जितना ज्यादा दो पार्टिकल के बीच में गैप होगा उतनी अट्रैक्शन कम हो जाएगी, और जितना पार्टिकल पास होगा उतनी अट्रैक्शन ज्यादा हो जाएगी, और वो आपस में फ्रेंडशिप निभाएँगे और एक दूसरे को अपने आप स-, अ, साथ में रखकर ही आगे चलेंगे। तो यहाँ से हमें पता चला कि particles of matter they attract each other. ठीक है, सो अभी हमने characteristics of particles of matter के बारे में समझा है that they have smaller particles, ये बने हैं बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स से जो अपने आप इंडिपेंडेंटली भी एग्जिस्ट करती हैं। फिर हमने पढ़ा है इन पार्टिकल्स ऑफ matter के बीच में स्पेसेस भी होता है और ये साथ-साथ एक साथ एक जगह से दूसरी जगह मूव भी करते हैं। जिनके बीच में स्पेस नहीं होता है वो आसपास उसी जगह पे घूमते फिरते रहते हैं। और लास्ट हमने समझा है that particles of matter they attract each other. ठीक है, अब इन्हीं कैरेक्टरिस्टिक को हम यूज करते हैं और अब इनको हम डेली लाइफ में कहीं ना कहीं अप्लाई करते हैं और समझते हैं कि इस पार्टिकल के कैरेक्टरिस्टिक्स की वजह से ही ऐसी चीजें हमारे साथ हो सकती हैं। सो, अब हम आगे चलते हैं और एक और टॉपिक हम समझते हैं जो है डिफ्यूजन। सो, आप हेडिंग लगा लीजिए स्टूडेंट्स, डिफ्यूजन। ठीक है, अब डिफ्यूजन क्या होता है, चलो हम सबसे पहले एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे आपने एक बीकर लिया, उसमें आपने पानी रखा, थोड़ा सा आपने 100 एम एल या 50 एम एल आपने पानी लिया, फिर आपने उसके अंदर ब्लैक कलर की या कोई भी कलर की, रेड कलर की सपोज कीजिए, आपने इंक डाली, 2 टू 3 ड्रॉप्स आपने इंक डाली। ठीक है, अब देखना आपने ऑफ कोर्स यहाँ से इंक रखी, ऊपर से इंक, अ, बीकर में डाली, तो आप देखोगे कि धीरे-धीरे करके ये जो इंक है, ऑफ कोर्स जो इंक है वो भी हमारी matter है, बिल्कुल matter है, वो भी स्पेस ले रही है, वो भी मास भी ले है उसके पास, राइट, तो उसके भी पार्टिकल्स होंगे। तो वो जो इंक के पार्टिकल्स होंगे वो धीरे-धीरे करके इस हमारे पानी में अपना रंग फैलाएँगे, अपना कलर फैलाएँगे, वो फैलाने की कोशिश करेंगी। तो इस पार्टिकल को, इस हम पर्टिकुलर फिनोमिनन को हम बोलते हैं डिफ्यूजन। अब हम इसको थोड़ा इंग्लिश में भी समझते हैं सो that कि इसकी डेफिनेशन भी बन जाए। तो डिफ्यूजन एक ऐसी मूवमेंट है, डिफ्यूजन वर्ड कहीं पे भी लिखा हो आपने समझ जाना है कि हम मूवमेंट की बात कर रहे हैं और हम matter टॉपिक की बात कर रहे हैं, तो मूवमेंट किसकी होगी, किसी भी सब्सटेंस की होगी, और वो कैसी होगी, from high concentration to low concentration. ये सब भी लिख लीजिए, from high concentration to the area of low concentration. ठीक है, अब क्या हुआ, ये हमने पार्टिकल्स का मूवमेंट तो हुआ, ये तो हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया। ठीक है, अगर हम इस पर्टिकुलर इंक वाला एग्जांपल को याद रखें। अब हम आगे की तरफ चलते हैं। सेकेंड प्रोसेस में क्या हुआ, हमने देखा कि इंक के पार्टिकल्स पानी के पार्टिकल्स में मिक्स हो गए, तो ये हमारा सेकेंड मेथड बन गया, ये हमारा सेकेंड पॉइंट बन गया दैट पार्टिकल्स ऑफ matter, आप ये सब लिख सकते हैं, पार्टिकल्स ऑफ matter इंटरमिक्स, ये मिक्स किए गए हैं ऑन their own, अपने आप करे हैं, आपने कुछ नहीं इनमें मूवमेंट कराई, आपने बस बीकर को रखा एक टेबल पर, इनकी कोई मूवमेंट नहीं कराई आपने, अपने आप ही उन्होंने पार्टिकल्स ने मूवमेंट दिखाई और अपने आप ही वो मिक्स हो गए पानी के पार्टिकल्स में। अब वो कैसे मिक्स हो गए हम ये भी समझते हैं। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, वाटर के, वाटर एक मैटर है, ये हमें पता है, है ना, क्योंकि वो स्पेस भी ऑक्यूपाई करता है और उसके पास मास भी है। तो चलो सबसे पहले हम वाटर के पार्टिकल्स के बनाते हैं। तो वाटर के पार्टिकल्स ना कुछ ऐसे इतने स्पेस में होते हैं, इनके बीच में थोड़ा सा स्पेस होता है वाटर के पार्टिकल्स के बीच में। ठीक है, फिर क्या हुआ, जब हमने इंक डाली, इंक भी ऑफ कोर्स हमारी लिक्विड ही है, लेकिन वो उसके स्पेसेस थोड़े से, उसके पार्टिकल्स थोड़े से छोटे हैं और स्पेसेस उनमें भी थोड़ा कम है। तो अब क्या होगा कि हमारे रेड कलर की जो इंक थी वो पर्टिकुलर उसके जो पार्टिकल्स हैं वो वाटर के पार्टिकल्स में की जो स्पेसेस हैं उसमें आने लगे। इस स्पेसेस को जब इंक ने फिल कर दिया वाटर के पार्टिकल्स को, तो इस क्यों करा, क्योंकि मूवमेंट हुई, और इसी मिक्स, मिक्सिंग को हम बोलेंगे डिफ्यूजन। तो आप ये सब लिख सकते हैं कि इसका रीजन क्या था और ये क्यों इंटरमिक्स हुए, क्योंकि वाटर के पार्टिकल्स में स्पेस था उनको मिक्स कराने का। तो आप ये लिख सकते हो दैट हमारा थर्ड पॉइंट यहाँ से बन सकता है because they have spaces. तो यहाँ से आप थर्ड पॉइंट लिख लीजिए, they do so because they have space in between the particles. Space in between the particles.
अब मैंने सिर्फ वाटर का ही एग्जाम्पल क्यों दिया, मैंने आपको कोई और एग्जाम्पल क्यों नहीं दिया? हमने इंक को वाटर में ही क्यों की, अ, हमने मिक्स किया, हमने किसी और चीज में मिक्स क्यों नहीं किया? हम अभी वो भी पढ़ते हैं। वो इसलिए नहीं किया, जैसे आप ये एग्जाम्पल खुद घर पे भी कर सकते हो। आपने एक बुक ली, ठीक है, उसके ऊपर कभी कभार हमारी इंक गिर जाती है पेन से, कभी कुछ हो जाता है, फॉल हो जाती है, तो वो बुक के अंदर नहीं जा रही है, वो बुक के सरफेस पे जाती है, फिर आप क्लॉथ लाते हो और उसको वहाँ से हटा देते हो। तो यहाँ पे तो बुक में तो कोई स्पेसेस में फिल नहीं हुआ, बुक में तो कोई भी मिक्स नहीं हुआ, है ना। तो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि बुक के स्पेसेस में, बुक के पार्टिकल्स में इतने स्पेसेस नहीं है कि वो इंक को अपनी तरफ मिक्स करवा पाए, लेकिन वाटर के पास है तो वाटर ने करवा दिया। तो आप ये भी लिख सकते हो हमारे फोर्थ पॉइंट में, जो हमारे स्पेसेस बने हैं, इन स्पेसेस की वजह से प्रॉपरली इंटरमिक्स हुआ है। So the intermixing, the intermixing of particles of two different types of matter. तो यहाँ पे हमारे टू डिफरेंट टाइप्स के बन गए मैटर। यहाँ पे आप सॉलिड का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, two different types of matter on their own, अपने आप ही कर रही हैं, वो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसको हम कहते हैं डिफ्यूजन। तो आप ये सब डेफिनेशन एग्जैक्ट लिख सकते हैं, ठीक है। सो, अभी हमने और भी हम एग्जाम्पल पढ़ सकते हैं कि हम इनको कहाँ पे और यूज कर सकते हैं। आप पोटेशियम परमैंगनेट का भी ले सकते हो, उसको भी आप वाटर में जब आप मिक्स कराओगे तो पर्पल कलर का वाटर आपका हो जाएगा। और भी आप ले सकते हो जब दो गैसेस मिक्स कर हो रही हैं, जैसे अगर आपने अपने घर में अगरबत्ती को, अ, बर्न किया, इंसेंस स्टिक जो होती है वो एक रूम से दूसरे रूम तक चली जाती है आसानी से। वो क्यों चली जाती है? क्योंकि जो हमारी अगरबत्ती है उसने उसके जो बर्न होने के बाद जो गैस रिलीज करी है उस गैस में है बहुत सारा अच्छा फ्रेगनेंस, और वो पार्टिकल्स, उस गैस के पार्टिकल्स हमारी प्रेजेंट गैस के पार्टिकल्स के साथ इंटरमिक्स हुई और इसकी वजह से उसने हमारे तक, हम जो दूसरे रूम में बैठे हैं वहाँ तक भी अपनी फ्रेगनेंस को पहुँचा दिया। तो ये सारी क्यों हो रही है? ये सब हो रही है डिफ्यूजन की वजह से। I hope सबको डिफ्यूजन का टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया। हम इसी डिफ्यूजन के टॉपिक को आगे लेकर चलते हैं और एक और उसी के साथ हम पढ़ते हैं, उसको हम कहते हैं ब्राउनियन मोशन। क्योंकि अभी हमने बात करी है सिर्फ और सिर्फ मूवमेंट की, अब कैसी मूवमेंट होगी हम उसको भी थोड़ा सा और डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है। सो आप सब अपनी हेडिंग लिख लीजिए, ब्राउनियन मोशन ऑफ पार्टिकल्स।
तो कभी भी जब इंटरमिक्स हो रहा होगा किसी भी मैटर में, और अगर कभी भी कोई भी रैंडम मूवमेंट होगी या फिर जिगजैग मूवमेंट होगी, आई होप सबको जिगजैग भी पता है, ऐसे ऐसे, ठीक है, जब भी जिगजैग मूवमेंट होगी उन पार्टिकल्स की, तो उन उसकी वजह से हम उसको बोलेंगे, उस पर्टिकुलर फिनोमिनन को हम बोलेंगे ब्राउनियन मोशन। जैसे कि डस्ट, जो डस्ट होती है, ठीक है, वो रैंडमली घूमती है, कभी यहाँ कभी यहाँ, ठीक है, तो जिगजैग मूवमेंट में कोलॉइड करती है हमारे एयर पार्टिकल्स के साथ, तो वो हो गया हमारा ब्राउनियन मोशन ऑफ पार्टिकल्स। ठीक है, आई होप सबको ये भी समझ में आ गया होगा। ओके, अब हम आगे चलते हैं। तो ये हमने बेसिक मैटर के बारे में बात की, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करी कि उनके बीच में कैसे स्पेसेस हैं, और ये सब हमने बात करी। अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक की तरफ चलते हैं और अब हम क्लासिफाई करने वाले हैं, क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। क्योंकि मैंने आपको अभी एग्जाम्पल दिया था कि कुछ, आ, आ, मैटर के पार्टिकल्स में काफी स्पेस होता है, कुछ में नहीं होता है। तो इन्हीं पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को यूज करते हुए हमने तीन क्लासिफिकेशन बनाए हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे सॉलिड्स के बारे में। सो आप सब हेडिंग लगा लीजिए सॉलिड्स। ठीक है, अब सॉलिड क्या होते हैं मैं सबसे पहले आपको एग्जांपल से समझाती हूँ। सॉलिड्स जैसे आपके सामने आपकी बुक रखी है, टेबल रखी है, चेयर रखी है, बेड रखी है, पेन हो गया, ये सारी चीजें, चीजें जो हैं ये सारी हो गई हैं आपकी सॉलिड। अब ये सॉलिड क्यों है, हमने इसका नाम सॉलिड क्यों रखा है, हम, हम इन, या इसके मैटर के बीच में क्या प्रॉब्लम है, हम वो सब डिस्कस करेंगे। कोई भी क्लासिफिकेशन जो भी हम मैटर के बारे में बात करेंगे वो एक मेजर डिफरेंस से हम समझेंगे। वो मेजर डिफरेंस है कि उस मैटर में जो पार्टिकल्स हैं उस पार्टिकल्स के बीच में कितना डिफरेंस है। तो ये एक बड़े प्रॉपर्टी की वजह से बहुत सारी प्रॉपर्टीज बनकर हमारे सामने आ गई हैं। तो सॉलिड में जो स्पेस होता है पार्टिकल्स के बीच में वो सबसे कम होता है। इसी की वजह से हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी बन गई है दैट ये जो सॉलिड्स होते हैं they are very closely packed, बिल्कुल क्लोजली पैक्ड हैं इसके जो पार्टिकल्स हैं। ठीक है, सो आप ये लिख सकते हैं particles are very closely पैक्ड। तो ये हमारा पॉइंट नंबर वन बन गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि इनके बीच में स्पेसेस बहुत कम हैं, बहुत कम स्पेसेस हैं। तो आपको सब सिर्फ और सिर्फ ये याद रखना है। अब इनके स्पेसेस कम जो हैं इसको हम यूज करेंगे और अलग-अलग प्रॉपर्टी को हम डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो हम सेकंड प्रॉपर्टी पढ़ते हैं। अगर इनके बीच में स्पेसेस कम हैं तो आपस में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है पार्टिकल्स का वो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। तो आप ये लिख सकते हैं force of attraction between particles is very strong, ठीक है। तो ये फोर्स ऑफ पार्टिकल जब बीच में इनके, अ, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो गया है तो इसकी वजह से वो और ज्यादा पास रहेंगे, एक दूसरे को होल्ड करके रखेंगे। अब एक दूसरे को जब वो होल्ड करके रख रहे हैं तो मतलब मूव करने में इनको प्रॉब्लम हो रही है, अब एक दूसरे से दूर जाने में इनको प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि जितना ज्यादा अट्रैक्शन होगा उतनी ज्यादा मूवमेंट उस जगह से जाने की बहुत रिस्ट्रिक्ट हो जाएगी। तो इसकी वजह से सॉलिड्स के पास मिनिमम काइनेटिक एनर्जी होती है। सॉलिड के पार्टिकल्स के पास मिनिमम काइनेटिक एनर्जी होती है। काइनेटिक एनर्जी जो एक दूसरे से वो घूम सकते हैं, मूव कर सकते हैं, ठीक है। सो आई होप ये सबको तीन प्रॉपर्टीज तो समझ में आ गई है। अब इन सब के क्लोजली पैक्ड हैं तो जो हमारे सॉलिड है, मैंने जितने भी एग्जाम्पल दिए, पेन, बुक, टेबल, चेयर, जितने भी एग्जाम्पल दिए, ये सब के सब इनके पास अपनी डेफिनेट शेप है और वही फिक्स्ड वॉल्यूम भी है, ठीक है। सो उसी से ही हम देखें, हम स्पेस पे ही चल रहे हैं, कितना स्पेस है किसी भी पार्टिकल के बीच में, उसी स्पेस को हम याद रखते हुए हम बाकी के प्रॉपर्टीज भी स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। अब इनके पास प्रॉपर शेप है, वॉल्यूम है, आपस में बिल्कुल जुड़े हुए हैं, साथ में क्लोजली पैक्ड हैं, तो इसकी वजह से इनके पास बहुत अच्छी हाई डेंसिटी भी है, ठीक है। और इसी की वजह से ये इनकम्प्रेसिबल भी है कि इनको प्रेस करना बहुत मुश्किल होता है, इनकम्प्रेसिबल है, ठीक है। तो एक बार हम दोबारा इसको रिवाइज कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। सबसे पहले हमने पढ़ा है that they are, uh, particles are very closely packed. फिर हमने पढ़ा है इनके बीच में बहुत ही ज्यादा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग रहती है क्योंकि ये आपस में एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से अटैच है, इनके बीच में स्पेसेस बहुत कम है। फिर हमने पढ़ा है स्पेसेस कम है तो फिर ये घूम भी नहीं सकते हैं, दूसरी जगह भी नहीं जा सकते हैं, तो इसकी वजह से इनके पास मिनिमम काइनेटिक एनर्जी है और डेफिनेट शेप और वॉल्यूम भी है। तो ये मेजर प्रॉपर्टीज हैं जो हमने पढ़ी हैं सॉलिड के बारे में।
अब हम चलते हैं सेकेंड क्लासिफिकेशन पढ़ने के लिए मैटर की, जो हम पढ़ने वाले हैं लिक्विड्स के बारे में। तो चलिए सब हेडिंग देते हैं second classification of matter which is liquids. तो लिक्विड्स का नाम जैसे ही आप सुनते हो आपके माइंड में सीधा आ जाता है वाटर या कोई भी जूस, ठीक है। सो ये जो वाटर है, ये जो जूस है, ये आप देखिए ये फ्लो करता है, है ना। जैसे रिवर भी हमारी पानी से है, पानी, अ, वो हमारी फ्लो करती है, बहती है, राइट। तो मतलब ये एक जगह पे स्टिक नहीं रहती है, ये इसको बहने की इसकी आदत है, ठीक है। अब क्यों है? क्योंकि इनके जो पार्टिकल्स हैं, जो लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, उनमें थोड़ा सा ज्यादा स्पेस होता है एज कंपेयर टू सॉलिड। तो ये चीज आप याद रखिए कि सॉलिड के स्पेसेस कम होते हैं, लेकिन लिक्विड के उससे ज्यादा स्पेसेस होते हैं, ठीक है। तो अब हम पढ़ते हैं इसकी लिक्विड्स के बारे में प्रॉपर्टीज। नंबर वन प्रॉपर्टी, ठीक है। तो ये अभी अभी हमने समझ लिया है इनके पार्टिकल्स के बारे में, that they are less closely packed, ठीक है। ये हमारी फर्स्ट प्रॉपर्टी हो गई है। अब ये अगर थोड़ा सा इनके बीच में स्पेस ज्यादा है एज कंपेयर टू सॉलिड, तो इसकी वजह से जो उनकी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, एक दूसरे को पकड़ के रखने की जो अट्रैक्शन है, वो थोड़ी सी कम हो गई है, लेस स्ट्रॉन्ग हो गई है। तो यहीं से ही हमारा सेकेंड प्रॉपर्टी आकर हमें मिल जाती है, force of attraction between particles is less strong, ठीक है। अब इसी के बाद हम इस थर्ड प्रॉपर्टी समझते हैं। जब लेस स्ट्रॉन्ग है मतलब उनके पास स्पेस है, मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह आसानी से जा सकते हैं, तो मतलब काइनेटिक एनर्जी थोड़ी सी तो बढ़ गई है, मूवमेंट की कैपेबिलिटी बढ़ गई है पार्टिकल्स की। तो हम यहाँ पे थर्ड प्रॉपर्टी लिख सकते हैं, kinetic energy between particles is more than that of solids, ठीक है। अब काइनेटिक एनर्जी अगर थोड़ी सी बढ़ गई है तो फिर इससे क्या होगा कि अब हम समझ सकते हैं कि इनको बहने की आदत है। मतलब अगर हमने 100 एम एल का पानी लिया है एक बीकर में और उसी को ही हमने, उसी पानी को हमने, उतने ही पानी को हमने एक बकेट में डाला है, तो वो 100 एम एल तो जरूर रहेगा, ठीक है, लेकिन उसकी शेप बदल गई है, राइट। उसकी, उस पानी की, उस लिक्विड की जो शेप है वो बदल गई है, मतलब they do not have these particles, they do not have definite shape but definite volume, ठीक है। और यस, उसकी जो डेंसिटी है वो कम है सॉलिड्स के कंपैरिजन में, तो आप लिख सकते हो less denser than that of solids and they can diffuse also, ठीक है। सो ये हमने लिक्विड्स की प्रॉपर्टीज के बारे में समझ लिया है। थोड़ा सा हम रिवाइज कर लेते हैं दैट ये लेस क्लोजली पैक्ड है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, अ, वो ऑफ कोर्स कम है थोड़ा सा सॉलिड के कंपैरिजन में क्योंकि स्पेस ज्यादा है। काइनेटिक एनर्जी जो पार्टिकल्स की है वो ज्यादा हो गई है एज कंपेयर टू सॉलिड्स क्योंकि इनके बीच में स्पेस ज्यादा हो गया है। यस, उनकी डेफिनेट शेप नहीं है बट बिल्कुल डेफिनेट वॉल्यूम है, उतनी ही रहेगी, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया है second classification of matter which is liquids. अब हम पढ़ते हैं थर्ड क्लासिफिकेशन ऑफ matter, जो हम बात करने वाले हैं गैसेस की। तो गैसेस का नाम जैसे ही हम सुनते हैं हमारे पास तो सबसे पहले आ जाता है कि ऑक्सीजन गैस हमारे एयर में, हमारे एटमॉस्फेयर में कितनी सारी गैसेस होती हैं, ठीक है, और वो दूर तक फैल जाती है, मतलब उन पार्टिकल्स में तो बहुत ही ज्यादा स्पेसेस होंगे आपस में, राइट। तो मतलब हमारा यहाँ से फर्स्ट प्रॉपर्टी बनकर आ जाती है that these particles are very far apart from each other. Particles are far apart from each other. ठीक है, अब ये इतनी ज्यादा दूर दूर आपस में स्प्रेडेड हैं तो मतलब उनको होल्ड करने की भी क्षमता जो है वो तो बिल्कुल ही लूज हो गई उनकी, तो मतलब जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बिल्कुल ना के बराबर है। तो यहाँ से हमारी सेकेंड प्रॉपर्टी आ गई है, force of attraction between the particles is almost negligible, बिल्कुल ना के बराबर है, ठीक है। तो यहाँ से हमारी सेकंड प्रॉपर्टी बनकर हो गई है। तो अब इनके बीच में इतना ज्यादा स्पेसेस है तो मतलब ये इधर से उधर बिल्कुल आसानी से घूम सकते हैं, तो मतलब इनके पास तो काइनेटिक एनर्जी कैसे हुई, सबसे ज्यादा हुई, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हुई गैसेस के पार्टिकल्स के पास। लेकिन एक चीज तो हमें बिल्कुल समझ में आ गई है, ना ही इनका कोई डेफिनेट शेप है, ना ही इनकी डेफिनेट वॉल्यूम है। यहाँ से हमें, क्योंकि ये फैल सकते हैं आसानी से, इनके बीच में बहुत स्पेसेस हैं, neither have definite shape nor definite volume.
ठीक है, तो यहाँ से हमारी फोर्थ शुरू हो गई है प्रॉपर्टी और आई होप सबको ये समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, और इसी तरीके से इसकी जो डेंसिटी है वो सबसे कम है, लीस्ट डेंसर है होता है। तो आप देखिए हमारे डिफरेंस भी सामने ही समझ में आ गए हैं। सिर्फ हमने एक प्रॉपर्टी को समझा है कि कौन से पार्टिकल्स के बीच में, कौन से मैटर के बीच में पार्टिकल्स के स्पेस ज्यादा है, कम है या सबसे कम है। उस प्रॉपर्टी को यूज करते हुए हमने बाकी की सारी प्रॉपर्टीज उस मैटर के बारे में बना दी है। ठीक है, सो आई होप यहाँ तक सबको समझ में आ गया है। सो क्लासिफिकेशन ऑफ matter भी हमारा फिनिश हो गया है। Thank you so much everyone.